नमस्कार मित्रों, माता रानी की जय हो। माता रानी सबको खुश रखे, सबका जीवन हंसी खुशी व्यतीत हो, माता रानी सबकी झोली में खुशियां भरे। इसी मनोकामना के साथ आज मैं तांत्रिक सीताराम शास्त्री जी का शिष्य हाजिर हूँ आपके लिए शास्त्री जी द्वारा बताई हुई एक और विधि लेकर। मित्रों, इस विधि में हम आपको बताएंगे कि अशोक के पत्ते से और कुमकुम से कैसे होता है vashikaran. तो चलिए शुरू करते हैं। मित्रों, शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें ताकि चैनल पर आने वाली सभी तांत्रिक वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। और इसके अलावा आपके जीवन में कोई भी समस्या है जिसके बारे में आप शास्त्री जी से सलाह लेना चाहते हैं तो आप अभी संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं। नमस्कार मित्रों, विधि बताने से पहले ये ध्यान रखें कि हम जो भी विधि आपको बताते हैं वो सभी विधियाँ तंत्र शास्त्र के अनुसार है। इनमें गलती की कोई गुंजाइश नहीं होती है। जैसा बताया है वैसा ही करें, क्योंकि अगर गलती हो गई तो दिक्कतें हो सकती है। अतः विधि देखकर वैसे ही करें जैसे बताया हुआ है। अब मित्रों, बात करते हैं विधि की। तो विधि में हम हमेशा की तरह सबसे पहले समय जानेंगे। तो इस विधि का समय रहेगा मित्रों दिन का सूर्योदय से सूर्यास्त के बीच में, यानी सूर्योदय से सूर्यास्त के बीच में आप ये कभी भी विधि कर सकते हैं। किसी भी दिन आप ये विधि शुरू कर सकते हैं। ना कोई पक्ष की पाबंदी है, ना कोई दिन की पाबंदी है। आप सोमवार, रविवार, बुधवार या शुक्रवार किसी भी वार को आप ये विधि कर सकते हैं। चाहे कृष्ण पक्ष हो चाहे शुक्ल पक्ष हो, किसी भी पक्ष में आप ये विधि कर सकते हैं। मित्रों, पक्ष की कोई पाबंदी नहीं है, वार की कोई पाबंदी नहीं है। और दिन में आपको करनी होगी स्नान आदि से निवृत्त होकर। अगर आप कोई भी विधि करें तो हम आपको पहले ही बता दें कि स्नान आदि से निवृत्त होकर इस विधि को किया करें, क्योंकि तांत्रिक कार्य हमेशा शुद्धता के साथ ही होता है। अब माताएं बहनें ये ध्यान रखें कि कठिन दिनों में इस विधि को ना करें। जब वह शुद्ध हो, जब वह स्वच्छ हो तभी करें। और अगर विधि करते वक्त आपके कठिन दिन शुरू हो गए, विधि करने के बीच में शुरू हो गए, तो विधि को वहीं रोक दें। आप वहाँ से कंटिन्यू विधि को ना करें। और कोई भी पुरुष या महिला मांस मदिरा का सेवन करते हुए इस विधि को ना करें। अगर वह मांस मदिरा का सेवन किए हुए हैं तो विधि को शुरू ना करें और विधि शुरू करने के बाद विधि के अंत तक मांस मदिरा का सेवन ना करें। ये दो सावधानी आपको मित्रों रखनी होगी कि महिलाएं कठिन दिनों में ना करें और कोई भी पुरुष या महिला मांस मदिरा का सेवन करने के बाद इस विधि को ना करें। विधि की शुरुआत करते हैं मित्रों। विधि में सबसे पहले हमें सुबह उठना है, स्नान आदि से निवृत्त होना है और स्नान आदि से निवृत्त होने के बाद आपको पानी लेना है। आप किसी भी बर्तन में पानी ले सकते हैं। बर्तन साफ सुथरा होना चाहिए और बर्तन शुद्ध होना चाहिए। मंदिर का आप भी बर्तन इस्तेमाल कर सकते हैं, जिस जिस बर्तन का आप मंदिर में पानी के लिए इस्तेमाल करते हैं वो भी आप बर्तन इस्तेमाल कर सकते हैं। उस बर्तन में साफ जल लेके सीधा अशोक के पेड़ के नीचे जाएंगे मित्रों। सुबह उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर उस बर्तन में पानी लेंगे और सीधा अशोक के पेड़ के नीचे जाएंगे और वहाँ जाकर आपको करना ये होगा कि बर्तन लेके 11 परिक्रमा करनी है। और 11 परिक्रमा में 11 बार मैं एक मंत्र बोलूँगा, उस मंत्र का आपको जाप करना होगा। ये अपने हाथ में ले लेना है, थोड़ा थोड़ा जल डालना है, 11 परिक्रमा करनी होगी बर्तन से, पूरे पानी से आपको। तो ध्यान रखिएगा कि आप जितना कम डालेंगे उतनी आपकी 11 परिक्रमा होगी। तो मैं मंत्र बोल देता हूँ मित्रों, मंत्र आप ध्यान से सुनिएगा, मंत्र में कोई गड़बड़ नहीं होनी है। मंत्र में अगर गड़बड़ हो गई तो दिक्कतें हो सकती है। मंत्र की पिक्चर आपके लिए मित्रों चला दी जाएगी। मंत्र है ओम महाकालेश्वर सर्व अशोकाय वशीकरण कुरु कुरु स्वाहा। एक परिक्रमा करी, एक बार मंत्र बोला, थोड़ा थोड़ा जल डाल दिया। फिर से मंत्र बोलना है ओम महाकालेश्वर सर्व अशोकाय वशीकरण कुरु कुरु स्वाहा। फिर से आपने दूसरी परिक्रमा करी, दूसरी बार मंत्र बोल दिया। मंत्र बोलते बोलते परिक्रमा करते रहे, 11 बार परिक्रमा करनी है और ये पूरा जल वहां पर आपको प्रवाहित कर देना है। पूरा जल अशोक के पेड़ में आपको डाल देना है। और फिर वहां डालने के बाद आपका ये पानी का काम हो गया। और वहां से आपको एक पत्ता अशोक के पेड़ का तोड़ लेना है। एक पत्ता तोड़ लेना मित्रों, ध्यान रखिएगा पत्ता कहीं से कटा छटा ना हो, कहीं से फटा हुआ ना हो, कहीं इस पत्ते में छेद ना हो, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। पूरा साफ पत्ता आपको लेना होगा मित्रों, जैसा कि हमने ले रखा है वैसा पत्ता आप लेंगे और उसको लेकर सीधा घर आ जाएंगे मित्रों। आपके उस पेड़ का वहीं पे ही काम हो गया पहले दिन का। आप वहाँ से एक पत्ता निकालेंगे और सीधा अपने घर आएंगे। अब मित्रों घर आकर आपको एक कपड़ा बिछाकर बैठना है और ख़ुद भी किसी आसन पे बैठेंगे। मित्रों मैं आपको हर विधि में बताता हूँ, इस विधि में भी बता देता हूँ कि तांत्रिक कोई भी कार्य करे तो ज़मीन पर नहीं किए जाते, कपड़ा बिछा कर ही करें। आप भी किसी कपड़े में बैठे और जो भी आप तांत्रिक सामग्री इस्तेमाल कर रहे हैं उसको भी किसी कपड़े पे रखें। आपको ये पत्ता लेना है और कुमकुम, जी मित्रों कुमकुम लेना है। हर कई जगह पे इसको रोली बोला जाता है और कई जगह पे कुमकुम बोला जाता है। आपको ये दो सामग्री लेनी है और रख देनी है कपड़े पे। कपड़ा किसी भी कलर का हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, पर कपड़े के ऊपर ही रखें। आप घर आए, अपने कमरे में या मंदिर में कहीं पे भी करें, पर ये एक ध्यान रखिएगा कि आप जो भी कार्य करते हो किसी की नज़र आपके ऊपर ना पड़े। चाहे आप माफ़ कीजिएगा अशोक के पेड़ में कर रहे हैं तो वहाँ पे भी किसी की नज़र नहीं पड़नी चाहिए। चाहे आप अपने घर में करें तो वहाँ पे भी किसी की नज़र नहीं पड़नी चाहिए, किसी को मालूम नहीं पड़ना चाहिए। तो ये जो बातें हैं ये आप खुद ध्यान रखेंगे कि आप जब करते हुए तो किसी की नज़र आपके ऊपर ना पड़े। अब मित्रों आपने पत्ता ले लिया, कुमकुम ले लिया। अब आपको करना ये है कि अपने सीधे हाथ की अंगुली से कुमकुम थोड़ा सा लेना है और सामने वाले का नाम लिखना है। जिसका भी आप वशीकरण कर रहे हैं उसका नाम लिखेंगे मित्रों आप पत्ते पे कुमकुम से और इस अंगुली से।
इस अंगुली से आपको मित्रों लिखना है, क्योंकि ये अंगुली शुक्र की अंगुली है। इससे आप लिखेंगे जो भी कार्य शुभ कार्य में आप इस्तेमाल करते हैं तिलक, वो इसी अंगुली से होते हैं। तो आपको इसी अंगुली से लिखना होगा मित्रों। सामने वाले का नाम लिखना है। जैसे मान लीजिए हम इस केस में हम करें राम नाम के लड़के का vashikaran, तो हम क्या लिखेंगे अच्छी तरीके से मित्रों लिखिएगा, क्योंकि पत्ता ज़्यादा बड़ा नहीं होता है पर नाम लिखा जा सकता है, इतना बड़ा होता है। तो आपको नाम लिखना है, जैसे हमने लिख दिया है राम, आपको भी कुछ इसी तरह से लिखना है। साफ दिखे ना दिखे पर कोई बात नहीं, आपका नाम आपको दिखना ज़रूरी होता है। हमने जैसे नाम लिख दिया, राम नाम लिख दिया है हमने। और नाम लिखने के बाद इसको आप थोड़ा सूखने देंगे। हम आप अभी तुरंत करके दिखा रहे हैं, पर आप इसको थोड़ा सूखने देंगे मित्रों। ये आपने कर लिया, अब आप थोड़ा सा सूखने देंगे और सूख जाने के बाद आप इसको सीधे हाथ में रखेंगे। सीधे हाथ में रखने के बाद इसकी मुट्ठी बंद कर लेंगे, राइट हैंड की मुट्ठी बंद कर लेंगे मित्रों। और मुट्ठी बंद करने के बाद मैं जो भी मंत्र बोलूँगा उसका आपको जाप करना है। आप ऐसे भी रख सकते हैं मित्रों, आप इस तरह से भी रख सकते हैं। इस तरह से रखिएगा बेहतर रहेगा थोड़ा, क्योंकि हमारे यहाँ पे ये भी पत्ता गीला है, आपको थोड़ा सुखा कर करना है। तो आपने सीधे हाथ में लिया, सीधे हाथ में लेकर मैं जो भी मंत्र बोलूँगा उस मंत्र का ही आपको जाप करना है मित्रों। जो हमने मंत्र पेड़ के नीचे बोला था, जो मंत्र हमने अशोक के पेड़ के नीचे बोला था, वही मंत्र आपको बोलना होगा। पर मित्रों मंत्र ध्यान से बोलिएगा, मंत्र में कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। मैं वापस दोहरा देता हूँ, क्योंकि मंत्र में गड़बड़ हो गई तो आपको आपके कार्य का परिणाम नहीं मिलेगा। तो आप मंत्र सही बोलेंगे तो ही आपका कार्य बनेगा। तो आप ध्यान से सुनिएगा मंत्र, मंत्र में कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। पिक्चर आपके लिए चला दी जाएगी। मंत्र है ओम महाकालेश्वर सर्व अशोकाय वशीकरण कुरु कुरु स्वाहा। 108 बार आपको जाप करना है मित्रों। मंत्र में मैंने किसी का नाम नहीं लिया है, क्योंकि हमने पहले से ही पत्ते के ऊपर नाम लिख रखा है। हमने सामने वाले का नाम पत्ते के ऊपर लिख रखा है, तो मंत्र में नाम लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं मंत्र फिर से बोल देता हूँ। मंत्र है ओम महाकालेश्वर सर्व अशोकाय वशीकरण कुरु कुरु स्वाहा। आपने मंत्र बोल दिया। मंत्र बोलने के बाद आपको सीधे किसी भी बहते हुए पानी के पास जाना है। ये पत्ता लेकर किसी भी बहते हुए पानी के पास जाएंगे और वहाँ पे इसको बहा देंगे। यह मित्रों, अभिमंत्रित होने के तुरंत बाद आप सीधा इस पत्ते को लेकर बहते हुए पानी के पास जाएंगे और बहते हुए पानी के पास जाकर इसको बहा देंगे। कई जगह मित्रों बहता हुआ पानी नहीं मिलता, जैसे बड़े शहरों में बहता हुआ पानी नहीं मिलता है, तो वहाँ पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं किसी बहते हुए नाले का। पर यह बात ध्यान में रखिएगा, नाला निरंतर बहता हुआ होना ज़रूरी है।
आप कहीं तालाब में डाल दें, कहीं झील में डाल दें तो आपका काम नहीं बनेगा, कहीं कुएं में डाल दें तो आपका काम नहीं बनेगा, क्योंकि वो बहता हुआ पानी नहीं है, वो ठहरा हुआ पानी होता है मित्रों। तो आप कहीं पे भी डालें पर पानी बहता हुआ होना ज़रूरी है। बड़े नाले में आप डाल सकते हैं, बड़े शहरों में जैसे नदी नहीं होती तो वो बहते हुए बड़े नाले में डाल दें, और आपके अगर आसपास बहता हुआ पानी है तो आप उसमें तुरंत जाकर प्रवाह कर देंगे इसको। ये मित्रों उस दिन का काम हो गया है। बहते हुए पानी में डालने के बाद सीधा घर आएंगे मित्रों। जैसा कि मैंने उस पेड़ के समय बताना भूल गया, मैं अभी बता देता हूँ कि आप जब भी कोई भी सामग्री डाल के आए कहीं पे भी या कहीं किसी भी तांत्रिक कार्य में पेड़ के पास जाके आए तो सीधा घर आएंगे मित्रों। बहते हुए पानी के पास गए हैं तो सीधा घर आएंगे, कहीं रुकेंगे नहीं, किसी से बातचीत नहीं करेंगे और पीछे मुड़कर नहीं देखेंगे, सीधा घर आएंगे। घर आकर आप अपना हाथ मुँह धोकर अपने काम में लग सकते हैं। ये आपका मित्रों पहले दिन का काम हो गया है। अब आपको दूसरे दिन भी यही करना है, के पेड़ के नीचे जाना है, वहाँ पर साथ में वही बर्तन का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, वही बर्तन लेके जाएं और वहाँ जाकर इसको थोड़ा थोड़ा पानी डालकर 11 परिक्रमा करते हुए 11 बार उसी मंत्र का जाप करना है। मैं मंत्र बोल देता हूँ। मंत्र है ओम महाकालेश्वर सर्व अशोकाय वशीकरण कुरु कुरु स्वाहा। ये आपने मंत्र बोल दिया 11 बार, 11 बार परिक्रमा कर ली और ये जल जो है ये 11 बार परिक्रमा करते हुए थोड़ा थोड़ा पूरा डाल दिया। उसके बाद वहाँ से पत्ता तोड़ेंगे, उस घर पत्ते को सीधा घर लेके आएंगे, कहीं रुकेंगे नहीं, किसी से बातचीत नहीं करेंगे और पीछे मुड़कर नहीं देखेंगे और सीधा घर आएंगे। घर आने के बाद वही आसन बिछाकर आप भी आसन पे बैठ जाइए और जो भी तांत्रिक सामग्री हो उसको भी किसी कपड़े पे रख के आसन पे रखकर उसके ऊपर वापस इसी अंगुली से सामने वाले का नाम लिखना है। सामने वाले का नाम लिखना है पूरे अच्छी तरीके से, जैसे कि हमने फिर से लिख के बता दिया आपको। नाम लिखने के बाद इसको ऐसे फोल्ड करके सीधे हाथ में लेना होगा। सीधे हाथ में लेकर उसी मंत्र का जाप करना है। मैं मंत्र फिर से बोल देता हूँ मित्रों, मंत्र ध्यान से सुनिएगा। मंत्र है ओम महाकालेश्वर सर्व अशोकाय वशीकरण कुरु कुरु स्वाहा। ये आपको 108 बार फिर से जाप करना है। 108 बार जाप करने के बाद फिर से बहते हुए पानी के पास जाना है और उसको वहीं पर प्रवाहित कर देना है। ये आपने किया और सीधे घर आए। घर आके हाथ मुंह धोकर आप अपने काम में लग सकते हैं। दूसरे दिन का भी काम आपका हो गया। ये मित्रों कुल आपको 5 दिन करना है। 5 दिन रोज सुबह स्नान आदि से निवृत्त होकर पेड़ के नीचे जाना है। अशोक के पेड़ के नीचे जाकर उसको 11 परिक्रमा करते हुए 11 बार अभिमंत्रित करना है। फिर वहाँ से पत्ता तोड़कर आप घर लेके आएंगे और कुमकुम से नाम लिखकर इसको अपने सीधे हाथ में लेकर अभिमंत्रित करेंगे। अभिमंत्रित करने के बाद बहते हुए पानी में आप प्रवाह कर देंगे। ये मित्रों कुल 5 दिन करना है। 5 दिन के भीतर भीतर ही जिसका भी आप वशीकरण कर रहे हैं, जिस भी व्यक्ति का आप वशीकरण कर रहे हैं, वो पूरी तरीके से आपके वश में हो जाएगा। वो ऐसा हो जाएगा जैसा आप चाहते हैं। उसमें ऐसी परिवर्तन आएंगे जो आपको चाहिए। उसके अंदर प्यार आपके लिए बेहद आ जाएगा और वो आपकी तरफ खींचा चला आएगा।
ये विधि बेहद ताकतवर होती है मित्रों, इसे ढंग से करें। अगर ये आप सही से करेंगे तो आपको ऐसे परिणाम देगी जैसा कि आपने सोचा भी नहीं होगा। तो मित्रों ये विधि कीजिए, आप जरूर सफल होंगे। पर मित्रों ध्यान रखें कि विधि जो करें उसमें गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। विधि शुद्धता से करें, स्नान आदि से निवृत्त होकर ही करें। पांचों दिन आपको स्नान आदि से निवृत्त होकर ही काम करना है। पांचवें दिन जैसे ही आप ये पत्ता जल में प्रवाह करके सीधे घर आएंगे, आपकी विधि वहीं पे समाप्त हो जाएगी और जिसका भी आप vashikaran कर रहे हैं वो पूरी तरीके से आपके वश में हो जाएगा। पर मित्रों करें, करने से होगा, खाली आप सोच लोगे कि हो जाए, आप अगर दिमाग में ये रख लो कि हो जाएगा और देखने से हो जाएगा, या खाली सोचते रहोगे कि काश वो आपके पास आ जाए, तो नहीं आ पाएगा। ऐसे आपको उसको हासिल करना होगा। ये उपाय माताएं बहनें अपने पति के लिए कर सकती है, कोई पति अपनी पत्नी के लिए कर सकता है, और प्रेमिका अपने प्रेमी के लिए और प्रेमी अपनी प्रेमिका के लिए कर सकते हैं। कोई पाबंदी नहीं है, पर सही काम हो तभी करें। अगर आप गलत नीयत से करना चाहते हैं तो विधि आपके लिए बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि गलत नीयत से करेंगे तो आपको इसका नुकसान भी हो सकता है। अगर आपकी नीयत सही है तो आप ये विधि करें, अगर आपकी नीयत ही गलत है तो ये आपकी विधि आपको फ़ायदा नहीं देकर नुकसान ही देगी। आप ज़रूर सफल होंगे। हमारी हार्दिक शुभकामनाएं आपके साथ है। मित्रों, विधि को लेकर अगर आपके मन में कोई शंका या सवाल है, या आपके जीवन में कोई प्रॉब्लम है जिसने आपके जीवन को नरक बना रखा हो और अनगिनत उपायों के बाद भी आपको समाधान नहीं मिला हो, तो आप हमें बेझिझक संपर्क करें। आपकी हर समस्या को जड़ से ख़त्म किया जाएगा। और अगर विधि करते वक्त आपसे कोई गलती हो गई है तो घबराइए मत, आप हमें संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं। इसी के साथ जय माता दी मित्रों। अगर आप भी माता रानी को मानते हो तो कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि चैनल पर आने वाले सभी नए वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। हमारा चैनल सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है। स्क्रीन पर चल रही ज्योतिष से बदले जीवन की पिक्चर को प्रेस करें, आप हमेशा के लिए हमारे साथ जुड़ जाएंगे। जय माता रानी की।